इंडियन रेसिपीज को डिलीशिस बनाने में इंडियन मसालों का बहुत बड़ा हाथ है एक सिंपल सी डिश में भी चार चान लग जाते हैं अगर उसमें स्पाइसिस एप्रोप्रियेट कॉंटिटी में हो कुछ फीवर्स जानना चाहते हैं कि अपनी रेस्पी वीडियो या फिर व्लॉग्स में भी जो मसाला में यूज करती हूँ उनको बनाती कैसे हूँ कुछ पाउडर मसाला में मार्किट से बाई करती हूँ और कुछ को में खुद बनाती हूँ सो आज मैं 5 मसाला रेस्पी आपके साथ इस वीडियो में शेयर कर रही हूँ इनका यूज आपके खाने के स्वात को कई गुना बढ़ा देगा चलिए स्टार्ट करते हैं मेन मसाला यानि की गरम मसाला रेस्पी से सारे मसालों को रोस्ट करते हुए फ्लेम हमेशा हमने लो ही रखना है तो गरम मसाला बनाने के लिए पैन में सबसे पहले मैंने लिया है 1 फॉर्थ कप साबुद धनिया, 1 फॉर्थ कप जीरा, 1 टेबल स्पून सॉफ इन तीनों चीज़ों को हमने लो फ्लेम पे 1-5 मिनट तक रोस्ट करना है हाई फ्लेम पे रोस्ट नहीं करना है, बहुत जाद तक रोस्ट नहीं करना है नहीं तो मसाले जल जाएंगे और उनका टेस्ट भी खराब हो जाएगा roast हम इसी लिए करते हैं ताकि मसाला grind करने में प्राप्लम ना आया है, आप जाहें तो इने धूप में भी सुखा सकते हैं, एक पूरा दिनaysको धूप लगवाने के बाद इसको grind करें तो बुधा प्रॉपरfeπα ग्राइन हो जाता है, तो आब एक bowl में मैं रहारा इन तीनों है तेज़ पत्ता इन सब चीज़ों को भी हम एक से डेर्ड मिनट तक ही रोस्ट करेंगे कोई भी मसाला बनाने के लिए उसकी क्वांटिटी आप कम या जादा कर सकते हैं अपनी क्वायर्मेंट के हिसाब से लेकिन मैं आपको यही ड्वाइस करूंगी कि मसाला जब भी आपका एक मंत के अंदर-अंदर खतम हो जाए कि बार-बार खोलने और यूज करने से इनका अरोमा धीरे-धीरे खतम होने लगता है आप चाहें तो इन सभी चीज़ों को एक साथ भी रोस्ट कर सकते हैं लेकिन अलग-अलग रोस्ट करने से यह अच्छे से रोस्ट हो जात और मसालों के गरम होने की वज़ा से ग्राइंडर को भी कोई हाम ना हो लीजिए हमारा गरम मसाला तो तयार हो गया है अब इसे किसी ड्राइ कंटेनर में निकालेंगे लेकिन ध्यान रहे यह कंटेनर आपका एर टाइट कंटेनर होना चाहिए नहीं तो मॉस्चिर की वज़ मसाला है यह जानने के लिए हर कंटेनर पे एक स्लिप का होना बहुत जरूरी है पेपर पे उसका नाम लिखके टेप के साथ उसको स्टिक कर सकते हैं दाकि आप जान सकें कि कौन सी डिबी में कौन सा मसाला है ऐसा गरने से किचन में काम करना ना सिर्फ आपे के लिए असान ह और साथी 30 से 40 लिये हैं मैंने छोटी इलाइची इन दोनों चीजों को मैं रोस्ट करूँगी वो भी 1-5 मिनट लो फ्लेम पे इन दोनों चीजों को रोस्ट करने के बाद मैंने ग्राइंडर जार में डारेक्ट ही निकाल दिया है अब उसी पैन में एक टेबल स्पून के राउंड मैंने सौंफ डाली है अब इसे भी 1-5 मिनट तक मैं रोस्ट करूँगी कुछ लोग ब्लैक पेपर यानि की काली मिर्च के दानों का भी इस्तेमाल करते हैं चाय में लेकिन हम लोग नहीं लेते हैं तो इसलिए मैंने नहीं डाला है अगर आप डालना चाहें तो इसी टाइम पे आप सौंफ के साथ उसे भी रोस्ट कर सकते हैं और अब इसे भी मैं ग्रीन अलाइची और दाल चीनी के साथ grinder jar में ही डाल दूँगी और उसके बाद मैं डालती हूँ चाय में rose petals आप चाहे तो ऐसे भी डाल सकते हैं अगर आप मसाला बना रहे हैं तो बेटर है कि आप इसको roast करके इसी के साथ grind कर लें चाय में rose petals का use इसके taste को तो बढ़ाता ही है और साथ ही digestive system में good bacteria की growth को भी increase करता है और ये एक herbal remedy की तरह काम करता है जिससे urinary infection, constipation या diarrhea जैसी problems cure हो जाती हैं इसी तरह से अगर आपके घर में तुलसी का पौदा है या फिर आपको खांसी हो जुकाम हो तो इस best होता है कि जब आप चाय पीते हैं तो तुलसी के दोचार पते उसमें आड़ कर लें और एक छोटा चमच डाल रही हूँ में अधरक का powder यानि की saunt का powder आप चाहें तो इस पार्ट को skip कर सकते हैं क्योंकि आज कल विंटर्स में हम अधरक वैसे भी चाय में कूट कर डालते हैं उसका भी टेस्ट काफी अच्छा आता है लीजिए चाय मसाला भी तेयार हो गया है मैंने आपके साथ चाय मसाला की वही रेस्पी शेयर की है जो हम लोग यूज करते हैं कुछ लोग इसमें क्लोव यानि की लॉंग भी डालते हैं ब्लाक पिपर डालते हैं आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं और बस अब लगा देंगे इस पे चाय मसाला की स्लिप एक बार ये मसाला ट्राय जरूर कीजेगा आई होप आप डिस्पॉइंट नहीं होंगे नेक्स रेसिपी है चना मसाला जिसे हम पंजाबी में छोले मसाला भी कहते हैं इसे बनाने के लिए पैन में सबसे पहले वान फोर्थ कप साबुद धनिया वान फोर्थ कप जीरा दस से पंदरा लॉंग लिए हैं दस से बारा बड़ी इलाइची कुछ दाने लिए हैं ब्लैक परिया निकाली मिलच के दो लिए हैं जावित्री के पीजिस एक जैफल लिया है और साथी चार से पांच लिए हैं सिनेमन स्टिक यानि की दाल चीनी अब इन सब चीज़ों को वही हम एक से तेड़ मिनट तक लो फ्लेम पे रोस्ट करेंगे इंग्रीडियंट्स वही होते हैं लेकिन हर मसाले में थोड़ा बहुत फेर बदल होता है धनिया और जीरा हर मसाले की शान है आगे की चीज़ों को रोस्ट करने से पहले इन सबी को हम पहले एक बॉल में निकाल देंगे अब उसी पैन में कुछ तेज पता लिए हैं और साथ ही लिए है सूखी साबुत लाल मिर्च इनको भी हम एक मिनट के लिए रोस्ट करेंगे चना मसाला पाउडर की जो मैं रेस्पी आपके साथ भी शेयर कर रहे हूँ वो बहुत ही बेस्ट रेसिपी है आप इसे स्पाइसी पनाना चाहें तो आप इसमें सूखी हुई लाल मिर्च और एड़ कर सकते हैं इस मसाला को बना के एक बार यूज़ करने के बाद आप मार्केट से चना मसाला कभी बाई नहीं करेंगे उसके बाद वान फोर्थ कप के करीब मैंने लिए है कसूरी मेथी इसे भी हम थोड़ा सा रोस्ट करेंगे और उनी सब चीजों के साथ हम मिक्स कर देंगे उसी पैन में फिर मैंने लिए हैं दो चमच के अराउंड सफेद तिल बहुत सदा ब्राउन नहीं करना है इनको जैसे ही वो हलके से क्रेकर होने लगे तो आप इनको निकाल ले उसके बाद हम इनमें कुछ ड्राइ इंगिनिट्स डालेंगे सबसे परहे दो चमच के राउन में लिया है आमला पाउडर उसके बाद डाला है इसमें जिंजर यानिकी सौंट का पाउडर आमचुर पाउडर डाला है एक चोटा चमच डाला है मैंने हींका और साथी डाला है इसमें ब्लैक सॉल्ट अब इन सब चीज़ों को एक साथ हम डालेंगे ग्राइंडर जार में और ग्राइंड करके इसका पाउडर बना लेंगे नेक्स डेसिपी है चिकन मसाला इसके लिए पैन में सबसे पहले लिया है वान थर्ड कप के अराउंड खस-खस खस-खस को हम बिल्कुल लाइट ब्राउन होने तक रोस्ट करेंगे और इसी एक बोल में निकालके साइट कर देंगे और एक पैन में डालेंगे वान फोट कप के अर्राउंड साबुट धनिया साबुट जीरा थोड़े से लॉइन डाले हैं थोड़े सी काली मिच के दाने बड़ी इलाइची ली है कुछ दालचीनी के पीस्स कुछ चोटी इलाइची है साथी ली है दो पीशीनी तरी के वही एक से देड़ मिनट तक हम low to medium flame पे इसको roast करेंगे और खस-खस के साथ उसी बॉल में इन सब चीज़ों को भी डाल देंगे और उसके बाद चलेंगे अपने next step पे और हमारा next step है सुकी साबुत, लाल मिर्च और कसूरी मेथी को roast करना इन दोनों चीज़ों को हम एक साथ एक से देड़ मिनट तक low to medium flame पे roast करेंगे मसाला थोड़ा spicy होता है इसलिए हमने लाल मिर्च का इस्तिमाल इसमें जादा किया है उसके बाद मैंने एक चमच डाला है इसमें ginger powder और इसके बाद बारी आती है इसे grind करके powder बनाने की क्योंकि मुझे वीडियो बनानी थी तो सारे मसाले मैंने आज एक साथ बनाए है तो मेरा kitchen तो क्या आज मेरा पूरा घर खुश्बू के साथ महक रहा है तकरीबन तकरीबन हर तरह के मसाले की खुश्बू मेरे पूरे घर में इस वक्त फैल चुकी है और यही reason है कि खाने में इंका इस्तेमाल हमारी भूक और बढ़ा देता है फिफ्ट एंड लास्ट रेसिपी है सांबर मसाला इसके लिए पैन में डाले हैं 2 टेबल स्पून चना दाल, 2 टेबल स्पून उड़त की दाल और 2 टेबल स्पून तूर यानिकी अरहर की दाल तीनो दालों को लो से मीडियम फ्लिम तक हम 2 मिनट के लिए रोस्ट करेंगे डालें रोस्ट हो जाएं तो उसके बाद इन्हें निकाल देंगे एक बोल में इसके बाद उसी पैन में वन टेबल स्पून मेथि सीड्स लेंगे उसे भी एक से डेड मिनट तक रोस्ट करेंगे और उसी बोल में डाल देंगे फिर से उसी पैन में हम डालेंगे 1 फोर्थ कप साबुत धन्या और 1 फोर्थ कप जीरा दोनों चीजों को अच्छे से रोस्ट करेंगे हर मसाले को हमने बहुत ही कम टाइम के लिए और लो टू मीडियम फ्लेम ही रोस्ट करना है ध्यान रहेगी हाई फ्लेम पर रोस्ट ना करें कोई मसाला जल ना जाएं इसके बाद पैन में लिया है एक चममच मस्टर्ड सीर्ड यानि की सर्सों के दाने और दो चममच लिए है ब्लैक पेपर यानि काली मिρ्च के दाने और साथ ही डाली है कुछ सूखी लाल मिच रोस्ट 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 और डाल दें उसी बोल में और उसके बाद उसी पैन में डालेंगे कुछ कड़ी पत्ता आपके पास फ्रेश पड़े हैं तो वो भी चलेंगे उनको भी रोस्ट कर सकते हैं या फिर आपके पास ड्राइ किये होए करी पत्ता पड़े हैं तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं सब चीजों को एक बोल में डालने के बाद डालेंगे एक छोड़ा चमज हींग और एक चमज जालेंगे हल्दी का इन सब को मिक्स करके ग्राइंड कर देंगे और सामर मसाला रड़ी हो जाएगा वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजेगा मिलती हो आपसे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ तिल देन बाई, टेक कियर और स्टे हल्दी